सो वेलकम बैक दोस्तों, ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जिनके पास CSC आईडी है, अपना csc center खोल रखा है। यहाँ पर दोस्तों एक प्रॉब्लम है जो कस्टमर लेके आया था मेरे पास और उसका सोल्यूशन ही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देखिए, प्रॉब्लम यह है कि आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट है, रजिस्टर्ड है, लिंक है। अगर आप वेरीफाई आधार पर क्लिक करके चेक करोगे तो जो नंबर है वो बिल्कुल लिंक है, वही नंबर आधार कार्ड में लिंक है जो उसके पास, कस्टमर के पास है। ठीक है दोस्तों, पर अगर आप आधार कार्ड को डाउनलोड करोगे तो वहाँ पर OTP नहीं आ पा रहा है नंबर पे, जबकि नंबर वही लिंक है। ठीक है दोस्तों, अगर आपके हाथ में ऐसी दिक्कत आती है कि कोई कस्टमर आया है, उसके आधार कार्ड में नंबर लिंक है पर उस पर OTP नहीं आ पा रहा है, तो उसका सोल्यूशन क्या है, वही दोस्तों मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों ये बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि अब आप मान लो, अब आप सोचोगे कि चलो भाई दूसरा नंबर मैं लिंक करवा दूँ, तो उस केस में गारंटी नहीं है, नंबर तो लिंक हो जाएगा पर गारंटी नहीं है कि OTP आएगा, तो ऐसे केस में पैसे की बर्बादी होगी और टाइम की बर्बादी होगी। ठीक है, इसका दोस्तों सोल्यूशन एकमात्र यही है कि जो कस्टमर है उसको अपने बायोमेट्रिक को अपडेट करवाना पड़ेगा आधार एनरोलमेंट सेंटर पे जाकर, जहाँ पर आधार कार्ड बनाने का काम किया जाता है, जहाँ पर आधार अपडेट करने का काम किया जाता है, वहाँ पर कस्टमर को जाके अपने सभी फिंगरप्रिंट को दोबारा से अपडेट करवाना पड़ेगा। उसके बाद ही दोस्तों ये OTP वाली प्रॉब्लम ख़त्म होगी। ठीक है, वैसे आप कुछ भी कर लो, कहीं भी पैसा दे दो, कुछ भी शिकायत कर लो, ऐसा इसका सोल्यूशन नहीं हो पाएगा। सिर्फ सोल्यूशन एकमात्र यही है कि कस्टमर को आप बोल दो कि भैया आप वहाँ पे जाओ जहाँ पर आधार कार्ड बनते हैं, आधार कार्ड में अपडेट होता है, बायोमेट्रिक अपडेट, वहाँ पर जाकर अपडेट करवा लो और आपका OTP आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, एक चीज़ और दोस्तों कि जो ये आधार कार्ड वाली दिक्कत होती है ये फैमिली आईडी के साथ भी होती है। मतलब जिस कस्टमर के आधार कार्ड में नंबर रजिस्टर्ड है, OTP नहीं आ पा रहा, तो उसका अगर आप फैमिली आईडी चेक करोगे तो फैमिली आईडी में भी जो नंबर रजिस्टर्ड है उस पर OTP नहीं आ रहा होगा। ठीक है, ये चीज़ आप चेक कर लेना, तो इसे आप समझ जाना कस्टमर को क्या करना है। ठीक है दोस्तों, छोटी सी वीडियो थी पर बहुत इंपॉर्टेंट थी और दुकानदारों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you very much.